श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, राम नाम क्या नहीं है, वह सभी कुछ है। वह सच्चे दोस्त की तरह अच्छी सलाह देता है, सच्चे माता पिता की तरह पालन करते हैं, सच्चे गुरु की तरह मार्गदर्शक बनते हैं, अच्छे वैद्य की तरह रोगों से दूर रखते हैं। वह कली काल में माया से आपको बचाते हैं, हर मुसीबत से आपकी रक्षा करते हैं, भौतिक शरीर छूटने के बाद परमात्मा की गोद में बैठा देते हैं। इन सब के बावजूद जीव माया के प्रभाव से केवल शक करता है कि कहीं राम नाम से कुछ होगा कि नहीं। अरे भाई, सब कुछ होगा, केवल श्रद्धा और विश्वास की जरूरत है। भाव केवल विशाल बनाने की जरूरत है। हम यह मत सोचें कि कितना जप करें तो फायदा होगा। यह तो वही बात हुई कि किसी ने पौधा जमीन में रोपा और रोज उखाड़ कर देख रहा है कि कितनी जड़ निकली, कितनी जल्दी पेड़ बड़ा होगा। अरे भाई, उसकी जगह केवल नाम को ही सभी कुछ मानकर सब उन पर छोड़ दीजिए, फिर जीवन में चमत्कार देखिए। कलयुग के प्रभाव से आपको और कोई नहीं बचा सकता। केवल राम नाम में ही इतनी शक्ति है कि कलयुग भी दंडवत करने लग जाएगा, चाहकर भी कभी बुरा नहीं हो सकता। राम नाम की महिमा इतनी है कि शब्द कम पड़ जाएं, किंतु महिमा कम ना हो। हमारे गुरु भाई ने एक कथा जो मुझे सुनाई थी, जिसको सुनकर मैं काफ़ी भाव विभोर हो गया, आज वही कथा यह दास आपके सामने प्रस्तुत कर रहा है। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। उससे पहले जिन लोगों ने Gokul Bhawan Ayodhya यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलते रहें। यह बात सन 1915 के आसपास की है। गोरखपुर में बजरंगी रहा करते थे। वह बड़े मजबूत कदकाठी के व्यक्ति थे। वह कभी कभी कुश्ती भी लड़ा करते थे। कुश्ती में उसकी हमेशा जीत हुआ करती थी। इन सब के बावजूद भी वह काफ़ी दुखी रहते थे, क्योंकि उनका अपना कहने वाला कोई न था। बचपन में ही माता पिता का साया उनके सर से उठ गया था। गांव के हनुमान मंदिर में ही रहा करते थे। पुजारी जी उनको खाने को जो दे दिया करे वही खा लेते थे। उन्होंने ही उसका नाम बजरंगी रख दिया था। उसको लगता था कि कोई तो हो जिसको मैं अपना कह सकूं। इस बात का गम उनको हमेशा रहता था। एक दिन की बात है, संतों की एक मंडली उनके गांव आई। पूरा गांव उनसे मिलने गया। यह बात जब बजरंगी जी को पता चली तो वह भी संतों की चरण रज लेने के लिए उनके पास पहुंच गए। संत जी ने जब उसकी ओर देखा तो वह बोले, तुम दुखी हो, क्या बात है? कोई कष्ट हो तो बताओ, शायद तुम्हारी कुछ मदद कर सकूं। बजरंगी ने अपनी बात उनके सामने रख दी और रोने लगे। संत जी ने कहा, बेटा, इस संसार के रिश्ते नाते तो झूठे हैं, एक दिन छूट जाते हैं, किंतु जो हमेशा से तुम्हारे माता पिता sitaram जी हैं उनको याद करो। तुम उनको याद करते करते sitaram जी का जाप किया करो तो तुम देखोगे कि वह तुम्हारा तुमको कितना प्यार करेंगे। वो कभी भी अपने बच्चों को नहीं भूलते, हम ही मायावश उनको भूल जाते हैं। संत जी ने फिर जप की विधि समझा दी। बजरंगी को संत जी की यह बात जच गई। उसने संत जनों को प्रणाम किया और मंदिर वापस आ गए। अगले दिन सुबह दो बजे उठकर नित्य क्रिया से निपट कर नहा धोकर तीन बजे वो आसन बैठ गए और अपने सामने सीताराम जी को आसन दिया और जाप शुरू कर दिया सुबह आठ बजे तक। उसके बाद वो जो भी काम करे, मन में सीताराम नाम का, का जप उनका मानसिक रूप से चलता रहता था, जिससे उनको उनका मन काफ़ी शांत हो गया। एक दिन की बात है, एक जमींदार ने बजरंगी को देखा तो उससे बोले कि तुम मेरे साथ चलो और मेरे यहाँ काम करो, तुमको मेहनताना, खाना, कपड़ा सब मिलेगा। बजरंगी जी ने सोचा कि मांग मांग कर खाने से अच्छा है कि काम किया जाए और वो तैयार होकर चले गए। जमींदार जी ने उसे अपनी कोठी का चौकीदार बना दिया। वह रात में चौकीदारी करता, यहाँ भी वह सीताराम नाम का जप करता रहता, जिससे उसमें उसका ध्यान लग जाता और क्या हो रहा है उसे कोई किसी चीज़ की कोई खबर नहीं रहती। उसका ध्यान सुबह टूटता था। यह रोज का नियम हो गया था। एक दिन की बात है, वह सीताराम नाम के जप में ऐसा खो गया कि चार चोर जो कि घात लगाए बैठे थे कैसे अंदर घुस गए उनको खुद पता नहीं चला, क्योंकि चोरों को तो मौका मिल गया था। वह अंदर चले गए। बजरंगी तो अपने ध्यान में बैठे थे। चोरों ने काफ़ी सामान चुराया। जब वह बाहर जाने लगे तो हर दरवाजे पर उन्हें बजरंगी दिखाई दिया। वह छुप गए। वो सोचे जब बजरंगी हट जाए तो वे निकल भागेंगे, किंतु ऐसा हुआ नहीं। चारों चोर अलग अलग दिशा में भागने लगे, किंतु बजरंगी उन सबको हर जगह दिख रहा था कि अब क्या करें। एक तो लंबा चौड़ा बजरंगी, ऊपर से हाथ में मोटा सा डंडा, देखकर चोरों की हालत बहुत खराब हो गई। इसी तरह उहापोह में पूरी रात बीत गई। सुबह हो गई, कोठी के सब नौकर चाकर जाग गए, चोर पकड़े गए। जमींदार ने उनसे पूछा कि तुम अंदर कैसे आए, किसी ने रोका नहीं, तुम लोग भागे क्यों नहीं? तो वह बोले, आपने पहलवान को चौकीदार रखा है, जिस तरफ से भागने की कोशिश करते वहीं खड़ा दिखता है, इस कारण से हम भाग नहीं पाए। जमींदार ने बजरंगी को बुलाया और उससे पूछा कि तो उसने झूठ नहीं बोला, उसने सब कुछ सच बता दिया कि वह रोज रात में नाम जप करते करते अपने प्रभु के नाम में ऐसा खो जाता है कि उसे कुछ नहीं मालूम नहीं पड़ता कि रात में क्या हुआ। जमींदार ने चोरों की सारी बात उसे बताई तो वह फूट फूट कर रोने लगा कि मेरे कारण मेरे कारण मेरे प्रभु को मेरा रूप धर के चौकीदारी करनी कर दी पड़ी। मेरा जीवन बेकार है, अब मैं यहाँ काम नहीं करूँगा। मेरे कारण प्रभु रात भर चौकीदारी करते हैं, मुझ जैसा पापी इस संसार में कोई नहीं। और वह फूट फूट कर रोने लगे। उसकी बातें सुनकर जमींदार की आंखों में आंसू आ गए। उसने बजरंगी के चरण पकड़ लिए और बोले, धन्य है आप और आपकी भक्ति। आज से आपके रहने की व्यवस्था मैं अलग करता हूँ। आप वहाँ रह के केवल प्रभु का भजन करें और कुछ नहीं। कोठी से राशन और ज़रूरत की सारी चीज़ें आप तक पहुँच जाएंगी। आप मुझे कुछ बताएं जिससे मेरा उद्धार हो सके। बजरंगी ने उनको नाम जप करने को बोला। उसके बाद जमींदार ने उनको अपना गुरु मानकर उनकी सेवा करनी शुरू कर दी। कुछ वर्ष के पश्चात बजरंगी ने जमींदार को बुलाया और बोले, तुम जीवन भर नाम जप करना, किसी का अहित मत करना, तुमको सीताराम जी के हवाले करके जा रहा हूँ। उसके बाद sitaram sitaram कहते हुए उन्होंने अपनी देह त्याग दिया। भाई बहनों, आपने राम नाम का प्रताप देखा है कि राम नाम से क्या कुछ नहीं हो सकता। बस केवल विश्वास और श्रद्धा के साथ नाम महाराज की शरण तो लीजिए, चमत्कार होकर रहेगा। संचित कर्मों के कारण थोड़ा समय जरूर लग जाए, पर निराशा को पास मत भटकने दें। जीवन में बदलाव अवश्य आएगा। यह मेरी नहीं, संत जनों की वाणी है, जो कि कभी मिथ्या नहीं हो सकती। आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में jai shri ram लिखना मत भूलिएगा, जिससे दास का मनोबल लगातार बढ़ता रहे और अच्छे प्रेरणादायक वीडियो आपको प्रस्तुत करता रहूं। आपसे निवेदन है, अगर आपके पास भी राम नाम का अनुभव हो तो उसको मेरे ईमेल पर भेज सकते हैं, जिस पर वीडियो बनाकर अपने चैनल में अवश्य प्रस्तुत करूंगा। ईमेल का पता वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साथ ही अगर आपको राधा कृष्ण और वृंदावन से जुड़ी सच्ची कथाओं का आनंद उठाना है तो हमारे दूसरे चैनल अच्युत प्रभात को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।